हेलो एंड वेलकम बैक दोस्तों। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे CONSTITUENT ASSEMBLY और CONSTITUENT ASSEMBLY के फंक्शन। देखें, जब हम बात करते हैं INDIAN POLITY की, जब बात करते हैं INDIAN POLITY की, और INDIAN POLITY में हम क्या पढ़ते हैं? हम पढ़ते हैं कॉन्स्टिट्यूशन। INDIAN POLITY में और क्या पढ़ेंगे हम? कॉन्स्टिट्यूशन ही तो पढ़ते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स पढ़ते हैं। भाई हमारा देश कैसे चलता है, हमारी पॉलिटी कैसे चलती है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से चलती है। तो कॉन्स्टिट्यूशन को किसी ने बनाया होगा, कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने वाली जो बॉडी थी, इस बॉडी को बोलते हैं CONSTITUENT ASSEMBLY. इसको क्या बोलते हैं? CONSTITUENT ASSEMBLY. तो कॉन्स्टिट्यूशन को पढ़ने से पहले हमें CONSTITUENT ASSEMBLY को पढ़ना चाहिए। CONSTITUENT ASSEMBLY के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पढ़ेंगे, देन उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन में हम शिफ्ट करेंगे और कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स पढ़ेंगे, जो भी है हमारे 25 पार्ट्स हैं, ठीक है, 12 शेड्यूल्स हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा, वो सारी चीज़ें हम अपकमिंग लेक्चर्स में देखेंगे, ठीक है। तो आज हमने पढ़ना है constituent assembly, very important topic, यहाँ से आपको सवाल देखने को मिलते हैं। देखो, अगर बात करते हैं आप इस CONSTITUENT ASSEMBLY की हिस्ट्री की, और ये CONSTITUENT ASSEMBLY किस तरीके से आई, देखें मेरी बात समझें। देखो, आपको पता है जी 1900s के बाद में देश में एक नेशनलिज्म की मूवमेंट जो है वो दौड़ रही थी, नेशनलिज्म की स्ट्रगल जो है वो दौड़ रही थी। 1920 आपको पता नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, ठीक है, 1927 साइमन कमीशन के अनाउंसमेंट, 28 में साइमन कमीशन आया, Simon go back, Simon go back, 1928 में, ठीक है, नेहरू साहब ने अपनी रिपोर्ट तैयार की, नेहरू रिपोर्ट, उन्होंने इंडिया के हिसाब से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट उसमें पॉइंट्स लिखे। 1930 में civil disobedience movement mister Gandhi ji ने चलाई, ठीक है। वो क्या मांग रहे थे? वो रिफॉर्म मांग रहे थे। एक इंपॉर्टेंट जो डिमांड थी वो शुरू से ये थी कि भाई इंडिया जो है आप रूल कर रहे हो, अंग्रेज हमारे ऊपर रूल कर रहे हैं, कोई मसला नहीं भाई, करो तुम रूल, लेकिन कम से कम आप पूरा का पूरा प्रॉपर लॉ बनाओ और इंडियन के रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से बनाओ, ठीक है, प्रॉपर लॉ बनाओ। ये नहीं है कि तुम अंग्रेजों को अपने हिसाब से ट्रीट कर रहे हो, इंडियंस को अपने हिसाब से ट्रीट कर रहे हो, भाई हम पे रूल कर रहे हो, एक कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बनना चाहिए, ठीक है। तो इस कॉन्स्टिट्यूशन की दौड़ में आप देखेंगे, सबसे पहले अगर किसी बंदे ने CONSTITUENT ASSEMBLY की बात की थी वो थे मिस्टर एम एन रॉय, ठीक है, वो थे एम एन रॉय, ठीक है जी, आ, वेट, M N Roy, M N Roy, मनमेन, मनबेंद्र, इनका नाम था मनबेंद्र भट्ट, भट्ट सॉरी यार, मनवेंद्र भट्ट नहीं था इनका नाम, इनका था मनभेंद्र नाथ रॉय, मनभेंद्र नाथ रॉय, एम एन रॉय, ठीक है। अब ये कौन भाई साहब हैं? ये हैं, आपने कम्युनिस्ट पार्टी सुना होगा नाम एक, कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक है जी, आज भी है हमारे देश में, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी, कम्युनिस्ट पार्टी के one of the founding members थे एम एन रॉय साहब, ठीक है जी, एम एन रॉय साहब। इन्होंने 1934 में एक बात बोली थी कि भाई एक CONSTITUENT ASSEMBLY हो, और वो CONSTITUENT ASSEMBLY हमारे लिए बनाई जाए और कॉन्स्टिट्यूशन बनाई जाए। बट ये इन्होंने इंडिविजुअली बात की थी, जिक्र किया था, लेकिन कभी भी ऑफिशियली डिमांड नहीं की। ऑफिशियल डिमांड करने का काम मेन किसका था उस टाइम पे? सबसे बड़ी पार्टी कौन है? Congress, Indian National Congress. Then with time Indian National Congress के जहन में भी ये बात आई, हाँ यार CONSTITUENT ASSEMBLY तो है, हमने बनानी है, ठीक है जी, हमें अलो किया जाए, अंग्रेजी सरकार हमें अलो करे, हम कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे अपना। तो इन्होंने देन ऑफिशियली डिमांड किया, आप देखेंगे officially demanded by Congress, officially demanded by Congress, by Indian National Congress in 1935, ठीक है जी। आपको यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रखने हैं। 1934 में एम एन रॉय ने ये आइडिया दे दिया था, 1935 में इन्होंने ऑफिशियली डिमांड की थी, बट अंग्रेजों ने कभी भी इस बात को नहीं माना। वो चाहते ही नहीं थे कि इनका कॉन्स्टिट्यूशन बने, वो चाहते जैसे हम चला रहे हैं, इनके ऊपर हुकूमत कर रहे हैं दबदबे से, वैसे ही हो। बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन में क्या होता है, राइट्स होते हैं, राइट्स तो देना चाहते ही नहीं थे, फ्रीडम्स तो देना चाहते ही नहीं थे, ठीक है जी। देन आप देखेंगे, देन आपकी जो वर्ल्ड वॉर चलती है, देन अंग्रेजों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है। इंडियन हिस्ट्री में हमने पढ़ा, मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में, तो प्रेशर जब 1939 में पड़ा, देन अभी पता है भाई इनकी सपोर्ट चाहिए इंडियंस की, तब सारी बातें मान रहे, तब सारी बातें मान रहे, ठीक है जी। पहली बार जब अंग्रेजी सरकार ने CONSTITUENT ASSEMBLY की बात मानी, थोड़ी बहुत, थोड़ी बहुत जो इन्होंने बात मानी वो था 1940 का अगस्त ऑफर। क्या याद रखेंगे, 1940 का अगस्त ऑफर, अगस्त ऑफर। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जितने लिखा रहा हूं एज इट इज याद करोगे, पेपर में आएगा, बता रहा हूं एज इट इज, समझ रहे हैं। चले जी, 1940 में देखो, 1940 से पहले अगर आप देखेंगे 1939 में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गई थी, 1939 में वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गई थी। अब वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुई, इंडियन के सपोर्ट ले, इंडियन लीडर्स बोल रहे हैं भाई पहले कॉन्स्टिट्यूशन वादा करो, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बनेगा और आजादी दोगे हमें, ठीक है। एंड आज़ादी की इन्होंने तो बात की नहीं, बोला चलो ठीक है जी तुम्हारे लिए CONSTITUENT ASSEMBLY बनवा देंगे, वॉर रुकेगी, कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे। तब नहीं मानी इनकी बात, ठीक है, बोला जाओ यार अभी निकलो, ठीक है चलो तब कोई मसला नहीं हुआ। बट अंग्रेजों ने माना। आपको पूछेगा पहली बार CONSTITUENT ASSEMBLY के बारे में कब अंग्रेज माने, आप बोल देना अगस्त ऑफर में ही माने, ठीक है जी। देन इंडिया में कई सारे मूवमेंट चले, आप देखेंगे कई सारे मूवमेंट चले। 1942 अगर आप देखेंगे, देन सिविल आपका क्विट इंडिया मूवमेंट चलेगा, चलेगा कि नहीं। तो जब ये सारे मूवमेंट चलेंगे, फाइनली, फाइनली आप देखेंगे अंग्रेजी सरकार, देखो 1945 में वर्ल्ड वॉर तो रुक जाती है, वर्ल्ड वॉर रुक जाती है, और 1946 में अंग्रेज में, अंग्रेजी तरफ में गवर्नमेंट भी चेंज हो जाती है, वहां पे लेबर पार्टी पावर में आ जाती है।
लेबर पार्टी इंडियन को लेके उनका रवैया जरा सा सही था और इन्होंने डिक्लेयर कर दिया हाँ जी इंडिया को क्या दी जाएगी, आज़ादी दी जाएगी, क्योंकि अभी इनके इतने काबिल नहीं रहे, इनके सब पैसा लग गया, पूरी कॉलोनी चलेगी हाथ से, अब छोड़ना ही पड़ेगा, अदरवाइज मार खाते। अब इन्होंने सोचा चलो जी इंडिया को छोड़ना, तब लास्ट में इन्होंने बोला ठीक है जी तुम्हारे लिए CONSTITUENT ASSEMBLY बनाई जा रही है, मंजूरी है, बनाओ CONSTITUENT ASSEMBLY. और देन CONSTITUENT ASSEMBLY को बनाया गया। और वो कब था? वो था कैबिनेट मिशन प्लान, वो ठीक है 1946 का cabinet mission plan, very important. ये चार पॉइंट मैंने लिख दिया आपके सामने। एम एन रॉय ने सबसे पहला आइडिया दिया। इंडियन कांग्रेस ने 1935 में डिमांड की, अंग्रेजों ने नहीं माना। अंग्रेजों ने पहली बार कब माना? अगस्त ऑफर में माना। और हमने बनाई कब? कैबिनेट मिशन प्लान के तहत ये CONSTITUENT ASSEMBLY बनाई गई। कौन सा mission? Cabinet mission plan, cabinet mission plan, ठीक है। कैबिनेट मिशन प्लान आया था बिकॉज उसमें कैबिनेट के तीन इंपॉर्टेंट मेंबर थे, हिस्ट्री में मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है। तीन मेंबर थे, बोला जी बनाओ कॉन्स्टिट्यूएंट, और ये CONSTITUENT ASSEMBLY बनी, 389 मेंबर्स चुन के इसमें बिठाए गए। कितने मेंबर्स? 389 मेंबर्स। नाउ अब आओ स्लाइड्स के ऊपर। The Constitution, the Assembly's objective was drafting and formulating Constitution of India. इनका काम क्या था? ड्राफ्ट करें, फॉर्मुलेट करें indian constitution, बिकॉज आज़ादी मिल गई, अब अंग्रेजों का लॉ थोड़ी चलेगा, हम अपने हिसाब से लॉ बनाएंगे, ठीक है। चलें जी, कुछ बैकग्राउंड यहाँ पे दी है। 1934 आइडिया दिया गया, ठीक है, किसने आइडिया सामने रखा? M N Roy, communist movement. 1935 में कांग्रेस ने डिमांड किया। 1938 में मिस्टर नेहरू जी ने ये स्टेटमेंट दी थी, डिक्लेरेशन दी थी कि भाई इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बने विदाउट एक्सटर्नल इंटरफेरेंस। ये भी आपसे पूछेगा किसने बोली थी ये बात। एक्सटर्नल इंटरफेरेंस मतलब इंडिया जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले सारे के सारे मेंबर्स इंडियन हो, अंग्रेज उसमें कोई ना हो, अंग्रेज उसमें कोई ना हो, ये बात इन्होंने बोली थी। और कैसे बोला था? Without interference by constituent assembly elected on the adult franchise. और बोल रहा है ये जो बंदे जो चुन के आए ना, वो अडल्ट फ्रेंचाइजी पे चुन के आए, यानी कि सब लोग उसमें वोट करें, अपने अपने बंदे चुन के भेजें, ये बंदे मिलके CONSTITUENT ASSEMBLY बनाए, CONSTITUENT ASSEMBLY बनाने के बाद कॉन्स्टिट्यूशन बनाए, ठीक है। चलते हैं 1940 फर्स्ट टाइम, ठीक है जी, the demand constituent assembly was accepted. कब? अगस्त ऑफर, वेरी इंपॉर्टेंट। और 1946 में आप देखेंगे कैबिनेट मिशन प्लान के तहत टू एस्टैब्लिश CONSTITUENT ASSEMBLY, ठीक है जी। तो आपको पूछेगा भाई किस प्लान के हिसाब से एस्टैब्लिश की गई कैबिनेट मिशन? पहली बार कब माने अंग्रेज? अगस्त ऑफर, ठीक है। पहला बंदा जिसने बात की थी एम एन रॉय, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने कब ऑफिशियली डिमांड की? 1935। ये चार इसकी बैकग्राउंड होगी दोस्तों, चार इसकी क्या होगी? बैकग्राउंड होगी। ठीक है भाई, चलो जी नाउ आगे चलते हैं। कंपोजिशन, कंपोजिशन, अब कंपोजिशन की बात करते हैं। ये तो आपको पता है टोटल स्ट्रेंथ 389 मेंबर्स थे, ठीक है जी, 389 मेंबर्स इसमें चुन के आए, ठीक है, पॉपुलेशन के हिसाब से जितनी हमारी पॉपुलेशन थी, ठीक है, उस हिसाब से उस एवरेज से 389 बंदे चुन के आए। आप अगला सवाल मुझसे ये पूछो कि सर ये जो बंदे चुन के आए कैसे आए सर? इलेक्टेड हुए, इलेक्शन हुए थे, ठीक है जी, या इनकी नॉमिनेशन हुई थी? वेरी इंपॉर्टेंट सर, इलेक्शन हुए थे या नॉमिनेशन हुई थी? जैसे आज हम चुनते हैं एमएलएस को, एमपीस को, सर वैसे चुन के आए थे? नहीं, इसमें ये जो 389 मेंबर्स थे ना, 389 मेंबर्स, इसमें दोनों तरीके के मेंबर्स थे। इसमें आप देखेंगे पूरा का पूरा वैसे इंडिया था ना, अगर आपको हिस्ट्री की थोड़ी सी समझ है, इंडिया, इंडिया आपको पता है दो डिफरेंट ग्रुप्स में बटा हुआ था, ठीक है। एक थी आपकी ब्रिटिश इंडिया प्रोविंस, क्या था? ब्रिटिश इंडिया प्रोविंसेस, ठीक है। ब्रिटिश इंडिया प्रोविंसेस मतलब वो इलाके जहां पे जिन्होंने कब्जा किए के रखा हुआ था। फॉर एग्जांपल के लिए बंगाल, फॉर एग्जांपल के लिए अवध, फॉर एग्जांपल के लिए आपका हैदराबाद, ठीक है, सॉरी हैदराबाद नहीं, मान लो जी तुम्हारा मद्रास, बॉम्बे, इसमें अंग्रेजों का डायरेक्ट कब्जा था। दूसरे थी जहां पे इंडियन राजा लोग रूल करते थे, प्रिंसली स्टेट्स, जैसे जम्मू एंड कश्मीर भी उसमें एक था, वो थे प्रिंसली स्टेट्स, ठीक है जी। चलो जी, अब देखो, अब ये जो आपकी है ना British Indian provinces, British Indian provinces में इलेक्टेड बंदे आए। कैसे आए? इलेक्टेड बंदे। देखो ब्रिटिश इंडियन प्रोविंसेस में प्रोविंशियल काउंसिल होती थी, प्रोविंशियल काउंसिल्स। प्रोविंशियल काउंसिल्स में आप देखते थे लोग जो थे चुन के अपने मेंबर भेजा करते थे, लेकिन वो सारे के सारे लोग उस टाइम पे वोटिंग नहीं करते थे, कुछ लोग वोटिंग किया करते थे जिनके पास पैसा होता था, जो जमींदार लोग थे, जो टैक्सेशन ज़्यादा प्रोवाइड करते थे, सभी को वोटिंग राइट्स नहीं होते थे। तो उन्होंने जिस हिसाब से अपने बंदे चुन के भेजे हुए थे उन्होंने ही देखो ऑलरेडी यहाँ पे प्रोविंसेस में प्रोविंशियल काउंसिल्स होती थी, प्रोविंशियल काउंसिल्स होती थी, ठीक है जी। इन प्रोविंशियल काउंसिल्स में जो बंदे यहां से आए हुए थे ब्रिटिश इंडियन प्रोविंसेस से, इन प्रोविंशियल काउंसिल्स ने ही कुछ बंदे इलेक्ट किए और यहां पे भेजे। तो आप बोलेंगे इलेक्ट तो यहां से हुए लेकिन डायरेक्ट नहीं हुए। कैसे हुए? इनडायरेक्ट हुए। कैसे हुए? इनडायरेक्ट।
इनडायरेक्ट कब होते हैं? जब आपके द्वारा चुने हुए लोग किसी को चुनते हैं, वो इनडायरेक्ट। फॉर एग्जांपल के लिए प्रेसिडेंट का इलेक्शन, प्रेसिडेंट का इलेक्शन इनडायरेक्ट होता है, आप जिनको चुनते हो वो आगे प्रेसिडेंट के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं, और वहीं प्रधानमंत्री के इलेक्शन वो डायरेक्ट इलेक्शन, आप डायरेक्ट चुनते हो, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्टेड बंदे तो आए थे, बट वो भी इनडायरेक्टली इलेक्टेड आए थे, और वो इलेक्टेड कहाँ से आए थे? प्रोविंसेस से आए थे, ठीक है भाई। सर प्रिंसली स्टेट्स का बता दो, प्रिंसली स्टेट्स का क्या मसला था? प्रिंसली स्टेट्स में बंदे इलेक्टेड नहीं आए थे, बंदे नॉमिनेटेड आए थे। बंदे कौन आए थे? नॉमिनेटेड। नॉमिनेट का मतलब राजा ने, जो राजा को लगा भाई, राजा को बोला जी इतने बंदे आपके यहाँ से चुन के आने, उन्होंने अपने हिसाब से जो उनके हिसाब से पढ़े लिखे बंदे थे वो वहां पे भेज दिए, तो वहां पे कोई इलेक्शन नहीं हुए, ठीक है। तो ये जो CONSTITUENT ASSEMBLY थी ये एक ऐसी बॉडी थी जो इलेक्टेड भी थी, जो नॉमिनेटेड भी थी। वेरी इंपॉर्टेंट, इलेक्टेड भी थी, नॉमिनेटेड भी थी। आपको बोलेगा which of the following statement is correct regarding the constituent assembly, बोलेगा it was an elected body, बोलेंगे गलत। It was an nominated body, बोलेंगे गलत। It was partially elected, partially nominated, partially elected and partially nominated, तब आप बोलेंगे ठीक है, ठीक है जी। 389 टोटल इसकी स्ट्रेंथ थी, ठीक है। चलो जी, 389 में से बोल रहा है 296 मेंबर्स ब्रिटिश इंडियन प्रोविंसेस से आए एंड 93 बंदे जो हैं वो प्रिंसली स्टेट से आए। ये डेटा भी थोड़ा सा याद कर लेना, ठीक है, लेवल बढ़ाएगा एग्जाम का तो फिर पूछेगा आपको, ठीक है। चलो जी, representative of each communities were elected by the members of that community in the provincial legislative assembly, जो मैंने आपको बताया। Members were partly elected partly nominated, वो भी मैंने आपको बताया। वोटिंग का मेथड क्या था भाई? वोटिंग का मेथड क्या है? इनडायरेक्टली इलेक्टेड है, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन है, छोड़ दो इसको। आप बस इतनी सी बात याद रख लो कि ये इन डायरेक्टली इलेक्टेड बंदे थे। और representatives of the princely states were to be nominated by the head of the these princely states। और head of the princely states कौन है यहाँ पे? वो वहां का किंग है। तो किंग ने नॉमिनेट करके भेजे प्रोविंसेस से, जो ब्रिटिश इंडियन प्रोविंसेस से उनकी जो काउंसिल्स थी जो ऑलरेडी चुनी हुई थी, उन्होंने कुछ बंदे वहां से चुन के भेजे। तो ये इलेक्टेड भी थी, ये नॉमिनेटेड भी थी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट बार बार बोल रहा हूं तुम्हें। 389 मेंबर टोटल थे, ठीक है जी। चलो जी, नॉमिनेटेड भी थे और इलेक्टेड भी थे। चलो जी, ये नोट लिखा है आपके लिए। चलो जी, partly elected partly nominated, indirect election by provincial assembly. चलो जी, और वो खुद भी लिमिटेड फ्रेंचाइजी पे चुने गए थे। लिमिटेड फ्रेंचाइजी मैंने आपको बताया ना कि सारे लोग वोट नहीं करते, कुछ इंपॉर्टेंट बड़े तबके के लोग वोट करते हैं। चलो जी, though indirect mode of election it included representative of all the sections of society, ये इसकी खास बात थी।
ठीक है जी। हिंदू से भी बंदे चुन के आए थे, मुस्लिम से भी बंदे चुन के आए थे, सिख से भी बंदे चुन के आए थे। जितनी जितनी इनकी पॉपुलेशन थी ना, उस उस बेसिस पे उतने उतने बंदे चुन के आए थे। पूरा का पूरा इंडिया आप बोल सकते हैं रिप्रेजेंट हो रहा था इस CONSTITUENT ASSEMBLY में, ठीक है जी। चलो जी, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की अगर आप बात कर लें, अभी मैं आपको बताता हूँ, अभी इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करता हूँ। देखो जी, CONSTITUENT ASSEMBLY 1946 में बना दी गई, 1946 में बना दी गई ना। CONSTITUENT ASSEMBLY को बोला 389 बंदे भी आ गए, ठीक है जी, करो सर अपना काम शुरू, करो अपना काम शुरू। देन अपना काम शुरू करने लगे। 9 दिसंबर 1946 को इन्होंने ही पहली मीटिंग की दोस्तों, first meeting, very very important point again. Constituent assembly की पहली मीटिंग कब हुई? 9 दिसंबर 1946। दोस्तों हमें आज़ादी कब मिली? 1947 15 अगस्त। बट कॉन्स्टिट्यूशन हमारा उससे पहले ही बनना स्टार्ट हो गया था। क्यों? क्योंकि ये बात पता थी कि भाई अंग्रेजों ने जाना है, और अंग्रेजों ने खुद ही बोला, ब्रिटिश सरकार ने खुद ही बोला भाई ठीक है हम अगले साल तक चले जाएँगे, इतनी डेट तक, हिस्ट्री में मैंने पढ़ाया, तब तक आप अपना कॉन्स्टिट्यूशन बनाओ और तब तक हम बातचीत करते हैं किस तरीके से एग्जिट लेनी है। कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा है, तो कॉन्स्टिट्यूशन 9 दिसंबर 1946 से ही आपका स्टार्ट हो गया, ठीक है जी। चलो जी स्टार्ट हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन आपका चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, बन गया, ठीक है जी। 26 of November 1949, again 26 of November 1949 को कॉन्स्टिट्यूशन हमारा बन के तैयार, ठीक है जी। और कॉन्स्टिट्यूशन के कुछ फीचर्स को अडॉप्ट कर लिया गया, कुछ फीचर्स को अडॉप्ट कर लिया गया, पूरा का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन इंप्लीमेंट नहीं कराया हमने, ठीक है। आप ये समझ सकते हो, आप ये समझ सकते हो कि 26 नवंबर 1949 को कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार और कॉन्स्टिट्यूशन कर लिया गया अडॉप्ट, बट इंप्लीमेंट नहीं करवाया, इंप्लीमेंट नहीं करवाया। इंप्लीमेंट कब करवाया हमने? 2 महीने के बाद। कब कराया? 2 महीने के बाद, 26 जनवरी 1950 कॉन्स्टिट्यूशन को क्या कराया? इंप्लीमेंट करवाया, इंप्लीमेंटेशन करा दीजिए, ठीक है जी, इंप्लीमेंटिंग कॉन्स्टिट्यूशन। अब आपके दिमाग में, आपके जहन में आ रहा होगा सर 26 नवंबर को अगर बन गया 2 महीने के बाद क्यों? जिन्होंने हिस्ट्री पढ़ी है उनको पता है, ठीक है जी, उनको पता है, बिकॉज 26 जनवरी वो दिन था, 26 जनवरी 1930, 1929 में लाहौर सेशन, अगर आपको याद होगा, एक सेशन हुआ था कांग्रेस का, लाहौर सेशन, और इसमें कौन सा रेजोल्यूशन मूव किया गया था? पूर्ण स्वराज। बोला जी आज के बाद हम आजाद हैं, पूरी कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए लड़ेंगे और कंप्लीट इंडिपेंडेंस लेंगे, और अपने आप को आजाद घोषित कर दिया। और उसके अगले साल 1930 26 जनवरी का दिन था, इंडिपेंडेंस डे मना दिया गया by the Indian National Congress. तिरंगा फहरा दिया रावी के किनारे, भाई हम तो आजाद हैं।
उस दिन को यादगार बनाने के लिए, बिकॉज वो दो महीने के बाद था, नवंबर 26, नवंबर जन आपका जनवरी 26, ठीक है जी। बोला जी ठीक है दो महीने रुकते हैं तब इंप्लीमेंट करेंगे, इस दिन को इतिहास बना देंगे। तो वो इतिहास बना, इसलिए दो महीने रुके, ठीक है जी। पहली मीटिंग 9 दिसंबर 1946, कॉन्स्टिट्यूशन तैयार कब हो गया? 26 नवंबर 1949। इंप्लीमेंट कब कराया? 26 जनवरी 1950। ये तीन डेट्स आपको इंपॉर्टेंट। और लगभग ये पूरा का पूरा प्रोसेस में आप देखेंगे लगभग दो साल, लगभग दो साल, ठीक है जी। और आप कह सकते हैं कि 11 मंथ्स एंड 18 डेज का टाइम लगा, लगभग लगभग आप बोल सकते हैं कि तीन साल का टाइम लगा। दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का टाइम, कुल टाइम लगा इन कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में। और पूरा का पूरा काम आप देखेंगे अराउंड 64 लाख रुपीस जो है उसका खर्चा भी आया, ठीक है जी। मीटिंग्स होनी है, देन उसकी कैलीग्राफी होनी है, देन उसकी लिखाई होनी है, ठीक है, पैसा तो लगेगा, तीन साल के लिए ये काम कर रहे थे। 64 लाख में ये पूरा का पूरा हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो तैयार किया गया, ठीक है जी। चलो जी ये हो गया। अब एक बात और समझे आप, ठीक है, एक बात और समझे, इस CONSTITUENT ASSEMBLY का प्रेसिडेंट, CONSTITUENT ASSEMBLY बन गई भाई, 389 मेंबर्स उनके आगे, बहुत बढ़िया जी, ठीक है जी। अब एक बंदा तो चेयरपर्सन तो बनाएंगे ना, एक प्रेसिडेंट बनाना होता है, ठीक है, बनाना। अब जी किसको बनाएं, उसके लिए इलेक्शन कराना पड़ेगा। चलो जी इलेक्शन जब तक कराएंगे वो तो ठीक है, तब तक एक काम करते हैं, सीनियर मेंबर है हमारे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा सबसे बुजुर्ग हैं, ठीक है जी, इन्हीं को टेम्पररी बना देते हैं, टेम्पररी के लिए बना देते हैं। तो आप बोल सकते हैं प्रोविजनल, प्रोविजनल, प्रोविजनल प्रेसिडेंट पहली बार किसको बनाया गया था? डॉक्टर सच्चिदानंद, सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है जी, सच्चिदानंद सिन्हा। देन उसके बाद में ये बनाए, देन फिर इलेक्शन कराए, और इलेक्शन करके जो पहला इलेक्टेड आए ना, इलेक्टेड प्रेसिडेंट आए, और वो आए doctor Rajendra Prasad, doctor Rajendra Prasad, doctor Sachchidanand. Constituent assembly में बैठने वाले बंदे थे, बेइंतहा पढ़े लिखे बंदे थे, बेइंतहा पढ़े लिखे, उनका आधा भी नहीं होगा आज का हमारे देश के आज का पार्लियामेंट में आधा, ये इतने पढ़े लिखे लोग थे सारे के सारे, कोई लॉयर है, ठीक है जी, कोई आप देखेंगे इतनी इतनी डिग्रीज हैं, डॉक्टरेट्स की हुई हैं सबने, ज़्यादातर तो लॉयर्स ही थे, समझ रहे मेरी बात आप, ठीक है। तो ये पहला प्रेसिडेंट कौन हो गया? Doctor Sachchidanand. Then first elected president कौन हो गया आपका? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नाउ फर्स्ट मीटिंग 9 दिसंबर 1946, ठीक है जी। मुस्लिम लीग फर्स्ट मीटिंग में पार्टिसिपेट उसने नहीं किया था। टेम्पररी प्रेसिडेंट एक चुना गया फर्स्ट मीटिंग के लिए, doctor Sachidanand Sinha. After election doctor Rajendra Prasad, H C Mukherjee as the अच्छा वाइस प्रेसिडेंट असेंबली रिस्पेक्टिवली। देखो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे आपके वो प्रेसिडेंट और एच सी मुखर्जी थे वो वाइस प्रेसिडेंट, ये भी पॉइंट याद रखना। वाइस प्रेसिडेंट कौन थे? एच सी मुखर्जी। चलो जी, यहाँ लिखा है CONSTITUENT ASSEMBLY हेल्ड 11 सेशंस, 11 इन्होंने सेशंस, 11 राउंड मीटिंग्स की थी, जिसमें 2 साल 11 महीने 18 दिन का टाइम लगा। 2 साल 11 महीने 18 दिन का टाइम इनको लगा पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने में, ठीक है जी। नाउ बात करते हैं कॉम्पोजिशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। जब मैं आपको पॉलिटी पढ़ाऊंगा ना, एक एक चीज तुम्हारे जुबान पे होगी, कॉन्सेप्ट के साथ रटोगे कुछ नहीं, क्लास में याद हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है जी। चलो जी देखो जी, अब कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार, कॉन्स्टिट्यूशन बन के तैयार, ठीक है जी। अब इस कॉन्स्टिट्यूशन में जिस टाइम इसको बनाया गया थी 395 आर्टिकल्स। कितने आर्टिकल्स? 395 आर्टिकल्स। ये 395 आर्टिकल्स 22 पार्ट्स में बांटेंगे, 22 पार्ट्स में बांटेंगे। मतलब ये देखो मेरे पास एक बुक होती है, ठीक है, बुक में यूनिट्स होते हैं, यूनिट्स के अंडर चैप्टर होते हैं, ठीक है जी। और कुछ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो चैप्टर के लास्ट में इस तरीके से हम देखते हैं कुछ पेज वेज पे सेपरेटली लिख दिए जाते हैं, ठीक है। चलो जी, आप देखेंगे यहाँ पे 395 आर्टिकल्स थे, 22 पार्ट्स थे। आप बोल सकते हैं ये बुक क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन। 22 पार्ट्स क्या है? यूनिट्स। 395 आर्टिकल्स क्या है? चैप्टर्स। ये बात समझ रहे हैं आप, ठीक है। ये थी कॉम्पोजिशन, ये थी कॉम्पोजिशन उस टाइम की, आज नहीं है। आज आप देखेंगे 450 से ज़्यादा आपको आर्टिकल्स देखने को मिलेंगे, वो पढ़ाऊंगा जब हम आर्टिकल्स पढ़ेंगे, ठीक है। देन आप देखेंगे 25 पार्ट्स देखने को मिलेंगे, बढ़ता है ना, अमेंडमेंट होती रहती है, होती रहती है अमेंडमेंट, तो कॉन्स्टिट्यूशन में चीज़ें ऐड होती रहती हैं। चलो जी, कॉम्पोजिशन अब देखते हैं यहाँ से। चलो जी, 26 नवंबर 1949 कंटेंट ए प्रियम्बल, एक प्रियम्बल भी था, ठीक है। 395 आर्टिकल, प्रियम्बल का मतलब होता है फर्स्ट पेज जो होता है ना, प्रीफेस, इंट्रोडक्शन, वो प्रियम्बल होता है। 395 आर्टिकल्स 22 पार्ट्स में बटा हुआ था और 8 शेड्यूल्स थे। आज कितने शेड्यूल्स हैं? 12 शेड्यूल्स हैं। और पार्ट्स कितने हैं? 25 पार्ट्स हैं। मैं पढ़ाऊंगा आपको, डोंट वरी, जितने भी आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं पढ़ाऊंगा आपको, ठीक है। अच्छा, उस आगे बढ़ने से पहले यार थोड़ी सी मैं आपको डिटेल जो है अपने बारे, आपके कोर्स के बारे में बता सकता हूँ। देखो यार मेरी बात सुने, मैं आपको पेड पेड Batch के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। पेड Batch मैं आपके लिए यहाँ पे आप देखेंगे JKP का हमने लॉन्च किया हुआ है, फिलहाल एज ऑफ now JKP का लॉन्च किया हुआ है, ठीक है, वो है उधर आप ले सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिलता है, ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलता है। दूसरा उसके बाद में एक कोर्स है, उसको हमने GK India, India की पूरी GK plus India की GK plus Jammu and Kashmir की GK, ये 499 का कोर्स है। मैंने पढ़ाना, history, geography, polity, economy, environment, art and culture, सब कुछ मैंने पढ़ाना है, ठीक है। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, NAIB TEHSILDAR, ठीक है नहीं, PATWARI, ठीक है, देन उसके बाद में JKP, सभी के लिए आपको वो हेल्प करेगा, ठीक है। एज ऑफ now JKP अभी भी देखो सिलेबस आया नहीं है, बट कुछ कुछ चीज़ें जो हो सकती हैं उसमें हम स्टार्ट करेंगे। अच्छा, NAIB TEHSILDAR PATWARI का भी जब होगा उसको भी हम स्टार्ट करेंगे, आप इसमें बने रहे, ये सारी की सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी अफोर्डेबल प्राइजेस पे। अच्छा, कई बोल रहे सर आप वो आपके उधर क्यों पढ़ाते हो सर, आप फ्री में क्यों नहीं पढ़ाते? यार फ्री में इसलिए नहीं पढ़ाते भाई, इतना टाइम नहीं होता, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, टेस्ट होते हैं, ठीक है, वीडियोज़ होते हैं, और यार साथ में ना तुम भी फ्री की कदर कहाँ करते हो, फ्री की कदर तुम करते ही नहीं, देखता ही कोई नहीं है, ठीक है, और बुरी हौच पौच क्रिएट हो जाता है यार, ठीक है जी। जब तुमने भी थोड़े पैसे दिए होते हैं, हमने भी लिए होते हैं ना, हमें भी पता होता है भाई अब रिस्पॉन्सिबिलिटी, अब पढ़ाना ही पढ़ाना है, फिर पढ़ाते हैं दिल से पढ़ा, ऐसे भी दिल से पढ़ाते हैं, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। जो नहीं दे सकते हैं बच्चे उनके लिए time to time different offers आते हैं यार, वो सस्ता हो जाता है तभी भी आप उसको ले सकते हैं। टाइम टू टाइम हम वो भी कराते हैं आपके लिए, टेस्ट भी होता है, जो बच्चे डिजर्विंग होते हैं वो टेस्ट में अगर क्वालिफाई करते हैं तो उनको फ्री ऑफ कॉस्ट स्कॉलरशिप भी मिल जाती है, ठीक है। चलो जी, तो JKP का आपको ट्रिपल नाइन में Batch जो है वो अराउंड मिल जाएगा, आप ऐप में एक बार देख लें तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। सारे के सारे वहाँ पे आपको लेक्चर्स जो है मेरे मिल जाएंगे, बाकी फैकल्टीज रीजनिंग मैथ्स सुपर बहर देखेंगे, आपको बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। चलो जी, आ ये तो होगी बात, आपका टाइम वेस्ट कर दिया उसके लिए माफ़ करना यार, थोड़ा सा करना पड़ता है, लेकिन मैं पहले नहीं करता, बीच में करता हूँ। चलो जी, अब इस कॉन्स्टिट्यूशन का मिस्टर भीमराव अंबेडकर जी को chief architect of Indian constitution भी बोला जाता है। आज उनका बर्थडे भी है, फोर्टीन ऑफ अप्रैल हर साल। चलो जी, happy birthday to mister Bhimrao Ambedkar, the legendary, the hero. चलो, chairman of the constitution drafting committee Bhimrao Ambedkar थे। ड्राफ्टिंग कमेटी में बताता हूँ, पूरे के पूरे कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करने के लिए डिफरेंट कमेटीज बनाई गई थी, ठीक है जी। उन सब में से इंपॉर्टेंट कमेटी जो थी वो थी ड्राफ्टिंग कमेटी, जो कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स को ड्राफ्ट करेगी। वो और भी थे, नो डाउट और भी थे, और उनके जो सजेशंस होंगे उनको देख के काट के पीट के इसका काम था ड्राफ्ट करना, इसका ड्राफ्टिंग कमेटी का। चलो जी, कभी कभी ये भी पूछता आपको, प्रेम बिहारी नारायण जो साहब थे ये थे कैलीग्राफर। कैलीग्राफर इन्होंने अपने हाथ से पूरा पूरा कॉन्स्टिट्यूशन लिखा था ब्यूटीफुल डिजाइनिंग में। चलो जी, वो लिखा indian constitution, और ये हैंड रिटन था, उनके द्वारा लिखा गया, इटैलिक स्टाइल में वो लिखा गया था। लास्ट सेशन आपको बता रहा है ये जनवरी 24 1950 को किया गया था, और दूसरे दिन उसके 26 जनवरी को आपको पता है फिर तो इंप्लीमेंटेशन हमने कराई दी थी। Now works done by constituent assembly, ये थोड़ा समझे, works done by constituent assembly. देखो दोस्तों 1947 में हमारा देश आज़ाद हुआ, ठीक है जी, कॉन्स्टिट्यूशन भी बनाना था। पहली बार इलेक्शन हमारे देश में हुआ 1951-52। भाई अगर आपको इलेक्शन कराना है, इलेक्शन कराने के लिए आपके पास रूल्स होने चाहिए, इलेक्शन कराना कैसे और रूल क्या है? कॉन्स्टिट्यूशन। अभी तो रूल्स तो बन रहे, अभी तो रूल बन रहे हैं, तो इलेक्शन कैसे होते भाई? कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले इलेक्शन हो नहीं सकते थे, इसलिए कॉन्स्टिट्यूशन बनने का इंतजार हो रहा था, देन इलेक्शन कराएंगे, ठीक है जी, इलेक्शन कराएंगे। तो 51-52 में पहला जनरल इलेक्शन होता है, पहला इलेक्शन होता है, ठीक है जी। अब इलेक्शन नहीं है तो गवर्नमेंट कौन चलाएगा? गवर्नमेंट कोई ना कोई तो गवर्नमेंट चलाएगा ना। तो CONSTITUENT ASSEMBLY दो डिफरेंट काम कर रही थी, एक लेजिस्लेचर का काम कर रही थी, लेजिस्लेचर का मतलब आप समझ लो पार्लियामेंट का काम कर रही थी, देश को चलाने का काम कर रही थी, गवर्नमेंट का काम कर रही थी, और दूसरा कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट भी कर रही थी, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का भी काम इसी का था, गवर्नमेंट को चलाने का भी काम इसी का, तो दो डिफरेंट काम ये कर रही थी। ये थोड़ी जहन में रखना, बात पूछेगा आपको कभी, ठीक है। बट ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम जो CONSTITUENT ASSEMBLY ने किए, कॉन्स्टिट्यूशन तो बनाया ही है भाई, ये तो भूलना ही नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन तो बनाया, ठीक है, ये लिखा है assembly acted as temporary legislature, ये भी इन्होंने काम किया, until a new one was to be constituted. और वो कैसे कॉन्स्टिट्यूट होना था? वो इलेक्शन से कॉन्स्टिट्यूट होना था। 1951-52 में ये इलेक्शंस हुए। चलो जी, कुछ important function. Number 1, rectification of India's member in Commonwealth countries. Commonwealth countries वो थी, एक ग्रुप है जो जो मुल्क ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर रहे थे वो कॉमनवेल्थ कंट्रीज होती हैं, उसमें हमने अपनी मेंबरशिप साइन कर दी, भाई हम भी इसके पार्ट हैं, ठीक है। इससे भी ज़्यादा important, it adopted national flag. आज जो आप हमारा फ्लैग देखते हो ना, तिरंगा, ठीक है, इसको फाइनली ऑफिशियली एक्सेप्ट किया गया, because तिरंगा has never been the same. तिरंगा टाइम टू टाइम चेंज होता है, कलर्स ठीक थे बट इसकी शेप में चेंज आता रहा, ठीक है। आज आप देखते हैं ना बीच में अशोक चक्र है, तीन कलर है, तो ये CONSTITUENT ASSEMBLY ने इसको अडॉप्ट कर लिया था 22 जुलाई 1947 को, 22 जुलाई 1947 को, यानी कि देश की आज़ादी से पहले ही, 15 अगस्त को आज़ादी होनी है तो जुलाई में ही इसको अडॉप्ट कर लिया। चलो जी, it also adopted national anthem, national anthem हमारा जनगण मन, और नेशनल सॉन्ग हमारा वंदे मातरम। याद रखना ये डेट 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन की इंप्लीमेंटेशन 26 जनवरी, उससे 2 दिन पहले नेशनल सॉन्ग भी चुना गया, नेशनल एंथम भी चुना गया। National song and national anthem दोनों चुने गए 24 जनवरी 1950। किसने चुना? CONSTITUENT ASSEMBLY ने चुना, ठीक है जी। और इसी ने आप देखेंगे फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को भी इलेक्ट किया था। भाई यही करेंगे, प्रेसिडेंट को इलेक्ट कौन करता है? पार्लियामेंट ही करता है, समझ रहे हो। पार्लियामेंट उस वक्त का कौन पार्लियामेंट था? यही था, ठीक है, तो इन्होंने प्रेसिडेंट को भी इलेक्ट किया। फिर सर प्रधानमंत्री को किसने किया? उनको तो लोग करेंगे ना इलेक्शन में, तो लोगों ने किया। ठीक है जी, चलो जी, अब बात करें कमेटीज की। इसमें टोटल 22 कमेटीज थी, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कितनी कमेटीज थी? 22। देखो कॉन्स्टिट्यूशन बहुत बड़ी किताब है, बहुत बड़े फीचर्स थे, बहुत सारी चीज़ों में डील करना, तो इन बहुत सारी चीज़ों को काम को थोड़ा थोड़ा काट के 22 कमेटीज बनाएगी। इनको बोला जनाब आप इस पे आपके क्या क्या विचार हैं ज़रा इनके ऊपर लिखो, फिर हमें दिखाओ, हम देखेंगे। मिस्टर भीमराव अंबेडकर सामने। ठीक है जी, कितनी कमेटीज बनाई? 22 कमेटी। आपको ये पॉइंट याद रखना। इन 22 में से 8 बड़ी कमेटीज थी, 22 में से 8 बड़ी कमेटीज थी जिनको मेजर कमेटीज बोलते हैं। ठीक है जी, और ये सामने आपके list of 8 major committees हैं। ठीक है जी, चलो जी, इस तरफ नाम है और इस तरफ उनके चेयरपर्सन है। Number 1 union power committee, union constitution committee. दोस्तों मेरी बात समझना, यूनियन पावर कमेटी मतलब क्या कि भाई यूनियन पावर, यूनियन सेंट्रल के पास कौन कौन सी पावर होंगी वो, और दूसरा यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी, ठीक है जी, प्रॉपर जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है वो। ठीक है जी, चलो जी आप याद करना, ये दोनों जो बंदे हैं ये हैं मिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है जी, आप यूनियन का मतलब समझो सेंटर, यूनियन का मतलब समझो सेंटर। सेंटर में पहले पीएम कौन थे? सेंटर के रूल कौन करता है? पीएम ही तो करता है। पीएम कौन थे हमारे? पीएम थे मिस्टर जवाहरलाल नेहरू। तो वो यूनियन, यूनियन अगर आपको दिख गया, यूनियन अगर आपको दिख गया तो मिस्टर नेहरू होंगे, यूनियन में मिस्टर नेहरू होंगे। दूसरा है स्टेट कमेटी, दूसरा है स्टेट कमेटी। अगर आपको याद होगा आयरन मैन किसको बोलते हैं भाई? स्टेट को किसने जोड़ा? 28 स्टेट जो आज बन गई, 565 प्रिंसली स्टेट्स थी छोटे छोटे राजाओं की, उनको कैसे मिलाया इंडिया में, और मिलाया किसने? मिस्टर वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, तो इसलिए इनको स्टेट कमेटीज का हेड कौन है? आप देखेंगे सरदार वल्लभ भाई पटेल है। स्टेट्स भी वही होता है, प्रोविंसेस भी वही होते हैं। प्रोविंसेस का मतलब भी क्या? प्रोविंस। ठीक है जी, तो स्टेट कमेटी, प्रोविंसेस कमेटी पे कौन थे? मिस्टर वल्लभ भाई पटेल। चलो जी, union union mister Nehru, state provinces, state provinces mister Sardar Vallabh Bhai Patel. चलो जी, ड्राफ्टिंग कमेटी, कॉन्स्टिट्यूशन की सबसे इंपॉर्टेंट कमेटी के चेयरमैन ड्राफ्ट करने वाले मिस्टर भीमराव अंबेडकर। चलो जी, advisory committee again Sardar Vallabh Bhai Patel ही थे। Fundamental rights JB Kripalani, minorities H C Mukherjee, north east frontier tribal areas, ठीक है, उसमें देखेंगे ए वी ठक्कर, और इसमें भी partially excluded area A V Thakkar, and rules of procedure and आपका Rajendra Prasad and steering committee Rajendra Prasad जो कि प्रेसिडेंट भी थे। ठीक है, तो इनको आप हल्का सा अपनी नज़र में रखना, हल्का सा इसको आप नज़र में रखना। ठीक है, चार तो मैंने आपको सीधा ही याद ही करा दिए, चार तो मैंने आपको सीधा ही करा दिए हैं। ठीक है, तो आपको वो भी याद कर लेना। ठीक है, यहाँ पे भी देख लें अगर आप, excluded पार्शली एक्सक्लूडेड एरियाज और ट्राइबल एरियाज। तो एरिया एरिया अगर आप देखेंगे ठक्कर ठक्कर आ रहा है यहाँ पे, एरिया एरिया की अगर बात कहीं हो रही है तो यहाँ पे मिस्टर ठक्कर साहब आ रहे हैं, ठीक है जी। चलो जी, तो ये आठ इंपॉर्टेंट कमेटीज थे। कभी कभी थोड़ा लेवल बढ़ाएगा तो यहाँ से भी पूछेगा, बट आप इसको जहन में रखना, ठीक है जी। चलो जी, ये था हमारे पास CONSTITUENT ASSEMBLY, ठीक है जी। और इस CONSTITUENT ASSEMBLY ने बनाया constitution of india. Then हम इसके फीचर्स आहिस्ते आहिस्ते आगे बढ़ते रहेंगे। Thank you, have a nice day.